ओम नमः शिवाय, ओम रुद्राय नमः। जय माता रानी दोस्तों, मैं नीता आपके अपने चैनल Neeta vikram में आपका स्वागत करती हूँ। भगवान आपकी सभी मनोकामनाएँ पूरी करें, जीवन में आने वाली सभी विघ्न बाधाओं का नाश करें। दोस्तों, बुध प्रदोष या बुद्ध त्रयोदशी का व्रत आने वाला है। इस व्रत के करने से आपकी सभी मनोकामनाएँ पूरी होती हैं। दोस्तों, आज हम इसी विषय में बात करने वाले हैं। इस व्रत को कैसे करना है, व्रत की पूजा विधि क्या है, व्रत में क्या खाना है और बुद्ध प्रदोष की व्रत कथा क्या है। प्रत्येक माह में कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की तेरहवीं तिथि को, जिसे हम त्रयोदशी तिथि कहते हैं, प्रदोष व्रत किया जाता है। जिस तरह से एकादशी का व्रत श्री हरि विष्णु को अत्यंत प्रिय है, उसी प्रकार त्रयोदशी व्रत करने वालों को महादेव की कृपा प्राप्त होती है। प्रदोष व्रत करने से मनुष्य के सभी पाप धुल जाते हैं और शिवधाम की प्राप्ति होती है। त्रयोदशी व्रत करने वाला मनुष्य सदैव सुखी रहता है, उसके सभी पापों का नाश हो जाता है। सुहागिन स्त्रियों का सुहाग अटल रहता है और बंदी गृह से, कारागार से मुक्ति मिलती है। स्त्री पुरुष जिस भी मनोकामना से इस व्रत को करते हैं, कैलाशपति शंकर जी उनकी सभी मनोकामनाएँ पूरी करते हैं। त्रयोदशी व्रत करने से सौ गायों के दान का फल प्राप्त होता है।
दोस्तों, साल का पहला प्रदोष बुधवार के दिन आ रहा है। इसे हम त्रयोदशी भी कहते हैं। 8 जनवरी 2020 की तारीख को इस साल के पहले प्रदोष के व्रत को रखना है। इसे रखने से यदि आपके जन्म लगन में चंद्र और बुध ग्रह किसी ग्रह से पीड़ित हैं तो उन्हें भी शांति मिलती है और इन ग्रहों के आपको शुभ फल देखने के लिए मिलते हैं। दोस्तों, यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, बाजू में बनी हुई घंटी या बेल के आइकन को प्रेस करिए। इससे आपको मेरे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन निःशुल्क प्राप्त होंगे। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करिए, फैमिली फ्रेंड्स में सबके साथ अवश्य शेयर करिए। प्रदोष व्रत के दिन व्रती को प्रातःकाल उठकर नित्य क्रम से निवृत्त होकर स्नान करना चाहिए। शिव जी का पूजन ज़रूर करना चाहिए। पूरे दिन मन ही मन ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय इस तरह से जप करते रहना चाहिए। हो सके तो दिन में निराहार रहें और यदि आपसे इस तरह से नहीं रहते बनता तो फलाहार ग्रहण करके पानी पीकर, चाय इत्यादि पीकर आप इस व्रत को करिए। त्रयोदशी के दिन दोस्तों प्रदोष काल यानी सूर्य अस्त से तीन घड़ी पहले शिव जी का पूजन करना विशेष तौर पर फलदायी बताया गया है। शाम में साढ़े चार बजे से लेके सात बजे तक यह प्रदोष काल होता है। इस समय पे भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करना चाहिए, पूजन करना चाहिए। यदि आप जॉब पर जाते हैं और इस समय पे पूजन नहीं कर सकते तो यह पूजन आपको सुबह के समय ज़रूर कर लेना चाहिए।
शाम के समय दोबारा स्नान करिए, स्वच्छ सफ़ेद वस्त्र पहनना चाहिए और पूजा स्थल या पूजा गृह को साफ करके वहाँ पे रंगोली डालनी चाहिए और भगवान भोलेनाथ का पूजन करना चाहिए। कलश या लोटे में शुद्ध जल भरें और इससे भोलेनाथ का अभिषेक करें। दोस्तों, पूजन के लिए सामग्री में धूप, दीप, घी, सफ़ेद पुष्प, सफ़ेद फूलों की माला, आंकड़े के फूल, सफ़ेद मिठाई, सफ़ेद चंदन, सफ़ेद वस्त्र, अक्षत, जल से भरा हुआ कलश, कपूर, आरती की थाली, बेलपत्री, धतूरा, भांग, हवन सामग्री और आम की लकड़ी, यह सभी लेकर आप भगवान का विधिवत पूजन करें। भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करें। दूध, दही, घी, शक्कर, शहद से भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करें। इसके पश्चात भगवान भोलेनाथ को स्वच्छ करें, उन्हें एक वस्त्र अर्पित करें और उन्हें आसन दें। वहाँ पर दीप ज्योति जलाएं और भगवान भोलेनाथ के ओम नमः शिवाय के मंत्रों को कहते हुए चंदन, अक्षत इत्यादि से भगवान भोलेनाथ का पूजन करें। प्रसाद में सफ़ेद रंग की मिठाई ज़रूर चढ़ाएं, इससे आपको भगवान भोलेनाथ की कृपा अवश्य प्राप्त होगी। बुध प्रदोष दोस्तों, इसे करते समय आपको भोलेनाथ से प्रार्थना करनी चाहिए कि आपके जीवन में जो भी रोग शोक कष्ट हैं वह उन्हें दूर करें और साथ ही साथ बुध प्रदोष की कथा अवश्य सुननी चाहिए। दोस्तों, अब मैं वही कथा आपको सुना रही हूँ। जय बोलिए भोलेनाथ भगवान की जय। सूत जी बोले, अब मैं आप लोगों को बुधवार trayodashi व्रत की कथा विधि सुनाता हूँ। इस व्रत को केवल एक ही समय भोजन करके करा जाना चाहिए। हरे वस्त्र पहने, हरी वस्तुओं का सेवन करें। प्रातःकाल उठकर नित्य क्रम से निवृत्त हो भगवान शिव का पूजन करें। धूप, दीप, बेलपत्री आदि चढ़ाएं। प्राचीन काल की कथा है, एक पुरुष का नया नया विवाह हुआ था। वह गौने के बाद दूसरी बार पत्नी को लिवाने के लिए अपने ससुराल पहुंचा। उसने सास से कहा कि बुधवार के दिन ही पत्नी को लेकर अपने नगर को जाएगा। उस पुरुष के सास ससुर ने, साले सालियों ने उसे बहुत समझाया कि बुधवार का दिन पत्नी को विदा कराकर ले जाने के लिए शुभ नहीं है, लेकिन वह पुरुष नहीं माना। विवश होकर सास ससुर ने भारी दिल से अपने जामाता और पुत्री को विदा कर दिया। पति पत्नी बैलगाड़ी में चले जा रहे थे। एक नगर से बाहर निकलते ही पत्नी को प्यास लगी। पति लोटा लेकर पत्नी के लिए पानी लेने चला गया। जब वह पानी लेकर आया तो उसने देखा उसकी पत्नी किसी पराये पुरुष से लाए हुए लोटे से पानी पी रही है और हंस हंस कर बात कर रही है। वह पराया पुरुष बिल्कुल इसी पुरुष की शक्ल और सूरत का था। यह देखकर वह पुरुष दूसरे अन्य पुरुष से क्रोध में आकर आग बलू आग बबूला होकर लड़ाई करने लगा। धीरे धीरे वहाँ काफ़ी भीड़ इकट्ठी हो गई। इतने में ही सिपाही भी वहाँ आ गए। सिपाही ने स्त्री से पूछा, सच सच बताओ, तुम्हारा पति इन दोनों में से कौन है? लेकिन वह स्त्री चुप रही क्योंकि वह दोनों पुरुष ही हमशक्ल थे।
बीच राह में पत्नी को इस तरह देखकर पुरुष के मन में शंकर भगवान के प्रति प्रार्थना करने की इच्छा प्रकट हुई। उन्होंने भगवान से प्रार्थना करी, मुझे और मेरी पत्नी को इस मुसीबत से बचा लीजिए। मैंने बुधवार के दिन अपनी पत्नी को विदा कराकर जो अपराध किया है उसके लिए भगवान मुझे क्षमा करें। भविष्य में मैं ऐसी गलती नहीं करूँगा। इस पर भगवान भोलेनाथ श्री शंकर उस पुरुष पे द्रवित हो गए और उसी क्षण वह पुरुष वहाँ से अंतर्ध्यान हो गया। वह पुरुष अपनी पत्नी के साथ सकुशलता के साथ अपने नगर को पहुँचा और बाद में दोनों पत्नी पति पत्नी नियम पूर्वक बुधवार प्रदोष के व्रत को करने लगे। दोस्तों, जब भी आप कोई प्रदोष व्रत शुरू करते हैं, उसको उस प्रदोष से जिस वार को वो पड़ रहा है उस वार का प्रदोष व्रत माना जाता है। जैसे यह बुध प्रदोष है, इसके करने से आपका वैवाहिक जीवन अच्छा होता है, जीवन में सुख संपदा में वृद्धि होती है। तो यदि आप इस कामना के साथ प्रदोष व्रत करना चाहते हैं तो आपको बुध प्रदोष व्रत करना चाहिए और इसके बाद प्रत्येक प्रदोष का व्रत आपको कम से कम एक साल तक रहना चाहिए। तो इस तरह से बुध प्रदोष के लिए करा गया व्रत पूर्ण होता है और एक साल के बाद या सवा साल के बाद आपको इस व्रत का उद्यापन विधिवत ब्राह्मण भोज कराकर घर में हवन इत्यादि कराकर करना चाहिए। इसी तरह दोस्तों, सोम प्रदोष, जब भी सोमवार का प्रदोष आता है तब से सोम प्रदोष का व्रत लिया जाता है। रवि प्रदोष, मंगल प्रदोष और सभी प्रदोषों के व्रत इसी तरह करे जाते हैं। यदि दोस्तों आपके जीवन में संतानहीनता है तो आपको शनि प्रदोष का व्रत करना चाहिए। इसलिए जिस भी वार को वो प्रदोष आए तब से आप वह व्रत शुरू करें और अपनी कामना भगवान भोलेनाथ के सामने रखें, वह अवश्य ही आपको मनोवांछित फल प्रदान करेंगे। ऐसा कहा जाता है कुंडली के ग्रह दोषों के कारण हमारे जीवन में जो सुख हमें प्राप्त नहीं होते, प्रदोष व्रत करने से वह सभी सुख हमें प्राप्त हो जाते हैं। इस दिन पर दोस्तों दिन भर आपको व्रत रखना चाहिए और रात्रि के समय एक समय आप भोजन कर कर इस व्रत को कर सकते हैं। और बाकी का दोस्तों आप सविस्तार त्रयोदशी व्रत किस प्रकार करा जाता है या प्रदोष व्रत किस प्रकार करा जाता है, यह सभी जानकारी जानने के लिए Neeta Vikram चैनल पे जाएं। प्रदोष व्रत कब से शुरू करना चाहिए, इस तरह से आप जब सर्च करेंगे तो आपको मेरा वीडियो मिलेगा, जिसे देखकर आप अपने मनोवांछित फल की प्राप्ति के लिए प्रदोष व्रत कैसे शुरू करना है यह जान सकते हैं। बुध प्रदोष रखने से आपका वैवाहिक जीवन सुखी होता है, वाणी दोष दूर होता है, आपकी शिक्षा में आ रही बाधाएं दूर होती हैं और आपके जीवन में सुख संपन्नता बढ़ जाती है। इस प्रकार से भगवान भोलेनाथ का ध्यान करते हुए आप सभी प्रदोष का व्रत करें और इस कथा को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो दोबारा दोस्तों लाइक ज़रूर कर दिएगा और इसी तरह मेरे साथ बने रहिए।
अगली बार फिर आपके लिए कुछ नए वीडियोस लेके आऊँगी। माघ का महीना आने वाला है, उससे संबंधित जो भी डिटेल्स हैं वो आगे आने वाले वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों, ओम नमः शिवाय।